हाय गाइस, मैं हूँ मुक्ता, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप मार्केट जैसा मटर चॉप घर पर कैसे बना सकते हैं। इसे बताना, बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे आसानी से बना सकते हैं। जब भी आपको खाने का मन हो आप इसे बना सकते हैं। आप इसे सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं या फिर आप इसे शाम के समय चाय के समय बना सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और साथ ही आप मेरे नए वीडियो के अपडेट पाने के लिए बेल आइकन पर भी क्लिक करिए। मटर चाप बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक बड़ा कप या बॉल मटर और तीन उबले हुए आलू, तीन से चार हरी मिर्च कटी हुई और धनिया की पत्ती कटी हुई। मसाले में मैंने लिया है यहाँ पर एक चम्मच नमक, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच चाट मसाला और दो चुटकी यहाँ पर मैंने खाने का सोडा लिया है और आधा चम्मच यहाँ पर मैंने हल्दी लिया है और एक चम्मच मैंने यहाँ पर जीरा लिया है और यहाँ पर मैंने लिया है दो चुटकी हींग और आधा किलो बेसन। सबसे पहले हम मटर का मसाला बनाना शुरू करेंगे। गैस के ऊपर कढ़ाई रखकर इसे गर्म करें और इसमें आप दो चम्मच तेल डाल दें और तेल को गर्म होने दें। तेल जब गर्म हो जाए तो आप इसमें जीरे का तड़का दें। जब जीरा अच्छे से भून जाए तो आप इसमें थोड़ा सा हींग डाल दें और इसे आप चम्मच से अच्छे से मिला दें। और अब आप इसमें मटर डाल दें। मटर को भी अच्छे से चम्मच से चला दें और इसे कवर कर दें। गैस की लो आप लो रखें। हमें मटर को लो फ्लेम में अच्छे से भूनना है। अब इसमें हरी मिर्च डाल दें आप और चम्मच अच्छे से चला दें। इसे बनाने के लिए मैंने ढेर सारे मटर का उपयोग किया है। वैसे मार्केट में आजकल मटर मिलता नहीं है, लेकिन ये फ्रोजन मटर मटर को आप एक से दो मिनट लो मीडियम हीट पर पकाएँ और अब आप इसमें सारे सूखे पाउडर मसाले डाल दें और चम्मच से अच्छे से मिला दें और इसे कवर कर दें। जब मटर थोड़े से नरम पड़ जाए तो आप इसमें उबले हुए मैश किए हुए आलू मिला दें और इसे भी अच्छे से मिला दें इसमें।
आलू और मटर को हमें पाँच से सात मिनट तक अच्छे से भूनना है। जब आलू और मटर अच्छे से भून जाए तो आप इसमें धनिया पत्ती डाल दें और चम्मच से इसे मिक्स करें और उसके बाद आप गैस बंद कर दें। अब हम मटर चॉप के लिए बेसन का घोल तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है बेसन। इसमें मैंने थोड़ा सा सोडा डाल दिया है, खाने का सोडा, और इसमें आप थोड़ा सा नमक डाल दें और पानी के साथ इसका एक गाढ़ा घोल तैयार करें। थोड़ा सा पानी डालकर आप इसका गाढ़ा घोल तैयार कर लें। ये हमारा बेसन का घोल तैयार हो चुका है। आलू मटर के मसाले का आप गोल गोल बॉल बना के रख लें। इससे आपका मटर चॉप बनाने के लिए आसानी हो जाएगी। मटर चॉप को तलने के लिए एक कढ़ाई में तेल गरम करें। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो आप मटर के बॉल को बेसन के घोल में डीप करें और इसे अच्छे से घोल में डीप करके आप चम्मच की सहायता से गरम तेल में छोड़ते जाएँ। एक एक करके आप सभी मटर के बॉल को बेसन के घोल में डीप करके तेल में छोड़ते जाएँ। जब ये नीचे से अच्छे से पक जाए तब आप इसे चम्मच से पलट दें। ध्यान रहे तेल एकदम ज़्यादा भी गर्म नहीं होना चाहिए, वरना तुरंत ही लाल हो जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। जब मटर चाप दोनों तरफ़ से अच्छे से फ्राई हो जाए, गोल्डन कलर का हो जाए तो आप इसे एक प्लेट में निकाल लें।
इसी प्रकार से आप बाकी मटर के बॉल को भी बेसन के घोल में डीप करके गरम तेल में डालते जाएँ और जब वो गोल्डन फ्राई हो जाए तो उन्हें आप प्लेट में निकाल लें। ये मटर का मसाला मैंने बिना प्याज के और अदरक लहसुन के पेस्ट के बनाया है। अगर आप बनाना चाहते हैं प्याज, लहसुन और अदरक के पेस्ट के साथ तो आप इसे बना सकते हैं। पर ये ऐसे भी अच्छी बहुत स्वादिष्ट लगती है, आप ऐसे ही बनाकर इसको खा सकते हैं। एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो ये सभी मटर के चॉप गोल्डन फ्राई हो चुके हैं। अब आप इसे टमाटर केचप के साथ या हरे धनिया की चटनी के साथ खा सकते हैं। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक करना भी ना भूलें और इसे आप शेयर भी कर सकते हैं अपने फैमिली, फ्रेंड्स या दोस्तों के साथ। ऐसे ही बढ़िया बढ़िया रेसिपी जानने के लिए आप मेरे साथ बने रहिए और मिलती हूँ मैं एक नई रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय।